Hello students, welcome back to the channel Jitender Arya classes. तो आप देखेंगे एक और इंटरेस्टिंग सीरीज़ आ रही है आपकी क्लास नाइन्थ। आपको पता है टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ की भी जो है सीरीज़ चल रही है, जो आपके cbse के फर्स्ट टर्म के एग्ज़ाम होने वाले हैं उसके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और स्टेट बोर्ड किसी भी स्टेट का हो उसमें अगर ये चैप्टर आ रहे हैं, चाहे वो एनआईएस बोर्ड हो, सबके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट सीरीज़ है। और बहुत सोच विचार कर ये जो है वीडियो आपका बनाया गया है, बहुत ढूंढ ढूंढ के ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है आपके लिए क्रिएट किए गए हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। और देखिए हंड्रेड परसेंट आपका पेपर जो है इसी में से जो है एमसीक्यू सीरीज़ में तो स्पेशली उठ के आना है। अगर आपने एग्जाम्पल्स प्लस में फॉर्मूला और प्लस के आपके जो है ये एमसीक्यू अगर ये कर लिए तो आपको कोई भी फेल नहीं कर सकता, अच्छा स्कोर भी आपका होगा। अब हम चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पे, टाइम वेस्ट किए बगैर। ये कह रहे हैं if O A is equal to O B, ये देखिए दे रखा है, वैसे तो ये इसके इक्वल है और ये दो लाइन है तो इसका मतलब ये साइड इसके इक्वल है और तीसरा क्या आ रहा है, ये एंगल इसके इक्वल है। तो दो साइड दे रखी है, एक एंगल दे रखा है, इसमें सोचने की जरूरत ही नहीं, पूछ रहे कौन सा कॉन्ग्रुएंस रूल लगा हुआ है। तो हम देखेंगे जो आपका फर्स्ट ऑप्शन है इसका क्या आ रहा है आंसर आपका सी, क्योंकि इसमें दो साइड है एक एंगल है। तो इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन जो है क्लियर हो गया है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। यहाँ देखते हैं which is under the congruence rule. एक और क्वेश्चन इस टाइप का पूछ लिया। देखिए इसमें कई बार स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं। एक साइड तो आपकी ये इक्वल टू ये दे रखी है, दूसरी साइड कौन सी है, देखिए ये कॉमन, ये बच्चों को पता नहीं चलती है, दो साइड हो गई और एक ही तीसरा क्या हो गया, एंगल हो गया। तो इस तरीके से इसमें क्या है, दो साइड हैं और एक क्या है, एंगल है। तो सेकंड का आपका क्या है, देखिए साइड, साइड और एंगल, तो ये आपका जो है आंसर है। अब हम चलते हैं आपका, तो आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है लॉकडाउन के अंदर, या ये जो आपका आपका इस टाइम कोरोना का पीरियड चल रहा है, इसमें अब तो बहुत केसेस कम हो चुके हैं, आपको एग्ज़ाम देने के लिए भी प्रिपेयर होना है। तो I hope आप सारे जो है एंजॉय कर रहे होंगे अपने एग्ज़ाम्स के टाइम्स को। तो which is not following congruence rule, इसमें से कौन सा ऐसा है जो कॉन्ग्रुएंस रूल को फॉलो नहीं करता है। तो देखिए आपका इसको सबको पता है, एंगल एंगल एंगल, ये वाला कॉन्ग्रुएंस रूल नहीं फॉलो करता है। तो देखिए ये आपका क्या है, ट्वेंटी ट्वेंटी चैलेंज चल रहा है Chapter 7, और ट्रायंगल जो चैप्टर चल रहा है आपकी एनसीईआरटी का, एक और बहुत ज़्यादा टफ चैप्टर है, लेकिन हम आज इसको आपके लिए ईजी करके ही छोड़ेंगे। अब हमारे पास क्या आ रहा है, यहाँ पर जो आ रहा है फोर्थ नंबर आ रहा है, फोर्थ नंबर जो क्वेश्चन है इसमें हम देखेंगे ए बी सी और पी क्यू आर। तो ये कह रहे हैं इसमें कौन सी बात जो है ट्रू है। तो हम ये देखें इसके अंदर सबसे पहले देखिए नाम की सीक्वेंस देखनी है। पहला ऑप्शन देखते हैं ए बी और आर पी, तो ए बी तो मैच हो रहा है, आर पी नहीं मैच हो रहा। देखो आर यहाँ है, पी यहाँ है, तो दो सीक्वेंस चलनी चाहिए। अब इसमें क्या है, सी ए है, मान लिया ये सी है और फिर ए है। अब यहाँ देखें आर पी है तो ये आर है और पी है, ये मैच हो रहा है। देखिए लास्ट का अक्षर पहला अक्षर, फिर यहाँ पर भी आर और पी लास्ट का अक्षर और पहला अक्षर, यानी कि फोर्थ जो है इसका ऑप्शन आपका क्या है, बी करेक्ट है। तो ये आपको क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा एनालाइज करके देखना पड़ता है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। तो अगर हम डायरेक्ट फिगर के हिसाब से देखें, पहले फिगर पढ़िए, ए बी सी है तो ये ए बी सी हो गया, फिर ये एफ डी ई, तो सीक्वेंस देखो एक जैसी है आपका, ए ए बी सी और एफ डी ई। अब हमें ये देखना है साइड वगैरह दे रखी है, तो ये कह रहे हैं कौन सी चीज़ ट्रू है। तो देखिए पहले तीन ऑप्शन हैं इसमें, डी एफ कितना दे रखा है फाइव, तो डी एफ के बारे में तो सोचना है ही नहीं है, तो फाइव दे रखा है। अब हमें ये देखना है सिक्सटी डिग्री एंगल कौन सा है, तो पहले ये वाली फिगर को एनालाइज करें, एट्टी और फोर्टी कितना हो गया वन ट्वेंटी, तो सिक्सटी तो यही होगा। तो इसका मतलब एग्जैक्ट इसी जगह पर हम नीचे जाएंगे और सिक्सटी डिग्री इसको कहेंगे। तो अब हम चेक करके देखेंगे ई सिक्सटी कहाँ पर लिखा है, तो वो यहाँ लिखा है, इसलिए आपका फिफ्थ का जो आंसर है वो क्या होगा, बी ऑप्शन जो है आप करेक्ट कर सकते हो आंख बंद करके। अब हमारे पास क्या है, अगला जो क्वेश्चन आ रहा है वो आ रहा है सिक्स्थ। ट्रायंगल ए बी सी है, if angle A, angle A thirty five है, बी कितना है सिक्सटी फाइव है, ये दे रखा है। तो ये कह रहे हैं then the longest side of the triangle, सबसे लंबी साइड कौन सी होगी, पहले तीसरा एंगल हमें निकालना पड़ेगा। ये सिक्सटी फाइव और थर्टी फाइव कितना हो जाएगा हंड्रेड, और ये हंड्रेड है तो ये कितना हो जाएगा आपका एट्टी, कितना हो गया एट्टी। तो जब ये आपका एट्टी है तो एट्टी जो सबसे बड़ा एंगल है उसके सामने की जो साइड होगी वो सबसे बड़ी होगी, उसका नाम क्या है ए बी, यानी कि सिक्स्थ का क्या आ जाएगा ऑप्शन आपका आ जाएगा बी आ जाएगा, जिसका नाम क्या है ए बी। अब हम चलते हैं आपका सेवन्थ, सेवन्थ जो क्वेश्चन है वो क्या कहता है, उसमें देखिए ये 50 डिग्री का एंगल दे रखा है, ये 60 का दे रखा है। तो arrange the side of triangle in ascending order, बढ़ते हुए क्रम में आपको साइड लिखनी है। तो 50 60 है तो ये कितना हो जाएगा, ये तो 110 हो गए, तो ये वाला एंगल कितने का आ जाएगा आपका 70 डिग्री का, कितने का आ जाएगा 70 डिग्री का। तो आप टोटल करेंगे तीनों का 180 आएगा। तो अब हम देखते हैं इसमें कौन सा वाला ऑप्शन है। हमने आपके इजी के लिए सबसे पहले ही इस ऑप्शन पे सी पे टिक लगा दिया है कि इसमें सबसे बड़ी साइड जो है, देखो जो एंगल होता है उसके सामने की साइड सबसे बड़ी होती है, 60 वाले का दूसरे नंबर पे है तो ए सी या सी ए बीच में है। फिर सबसे जो छोटी साइड है, सॉरी सबसे बड़ी जो साइड है वो ए बी है, सबसे छोटी जो है बी सी है। तो इस तरीके से हमने असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर दिए।
तो अब हम इसके बाद चलते हैं आपका क्वेश्चन नंबर एट में। देखिए आपको कोई भी दिक्कत हो, कुछ भी हो, वीडियोस के बारे में एडवाइस करना चाहते हैं कुछ भी इम्प्रूवमेंट के लिए, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट्स दीजिए। कमेंट्स से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम चीज़ें और भी सिंपलेस्ट आपके लिए बना के रखेंगे। और क्या है, अब एट्थ क्वेश्चन है, ये दे रखा है एंगल ए कितने का होगा। साफ साफ दिख रहा है ये फोर्टी है तो ये भी फोर्टी हो जाएगा क्योंकि ये दोनों साइडें क्या है, इक्वल हैं। जब ये फोर्टी फोर्टी हो गया तो ये हंड्रेड डिग्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा ए एंगल, क्योंकि तीनों का सम कितना होता है आपका वन एट्टी होता है। तो इस तरीके से एट्थ में हमारे पास जो ए एंगल आएगा वो कितना आएगा आपका हंड्रेड डिग्री का। तो यानी कि इसकी ऑप्शन कौन सी होगी, डी। तो डी ऑप्शन हमारी क्या हो गई है, इसकी करेक्ट हो गई है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर जो है आपका नाइन्थ जो है, each angle in equilateral triangle is equal to, यानी कि इक्विलेटरल ट्रायंगल में हर एक एंगल कितने का होता है, सिक्सटी का। आंख बंद करके निशान लगा दीजिए। आपको देखिए ये वीडियो देखने के बाद बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस आ रहा होगा, और ये ऐसा नहीं है कि आपको इजी इजी बता रहे हैं, जो एग्ज़ाम में आने होंगे लगभग वही क्वेश्चंस जो है आपको बताए जा रहे हैं। अब हम चलते हैं कि angles of a triangle are in ratio one two three, measure the smallest angle. तो सबसे पहले स्मॉलेस्ट साइड निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे इसके अंदर क्या है, रेशो जो एंगल्स के दे रखे हैं वो वन टू थ्री है। तो आपका वन एक्स प्लस में टू एक्स प्लस में थ्री एक्स, तीनों एंगल्स का सम कितना आ रहा है आपका वन एट्टी। अब यहाँ देखेंगे आप सिक्स एक्स इक्वल टू क्या आ रहा है, वन एट्टी आ रहा है। तो आपका x देखेंगे कितना आ रहा है आपका वन एट्टी, और सिक्स से अगर डिवाइड करते हैं इसे थर्टी डिग्री आ रहा है। कितना आ रहा है, थर्टी डिग्री। x की वैल्यू कितनी आ गई, थर्टी डिग्री, और वन से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि वन एक्स सबसे छोटा है तो थर्टी वन जा थर्टी। तो इसलिए आपका टेंथ का जो ऑप्शन आने वाला है वो ए आएगा। तो ये भी आपको क्वेश्चन जो है समझ आ गया होगा। अब हम चलते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन पे। तो ये कह रहे हैं अगर एक ट्रायंगल की तीन साइड है ए बी सी, तो ये क्या कह रहे हैं कि इसमें कौन सी कंडीशन सही होगी। तो ये आपको पता ही है किन्हीं भी दो साइड का सम तीसरी साइड से क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए। तो ये ऑप्शन आपकी जो है इलेवेंथ की बी ऑप्शन जो है करेक्ट है। अब हम चल रहे हैं आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। तो ट्वेल्व क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, in which condition triangle can't be constructed. तो देखिए फिर हमने ये आपका सी ऑप्शन लगा दिया कि आपको थोड़ा सा कैलकुलेशन में इजी रहे। आपने क्या करना है, किन्हीं भी दो साइड्स को क्या करना है, ऐड करना है। तो इसमें ये केवल है, जैसे 2.2 है और 3.1 है, इन दोनों को ऐड कीजिए कितना हो जाएगा 5.3। तो ये 5.3 इक्वल टू किसके आ रहा है, 5.3। तो कभी भी दो साइड का जो सम है वो तीसरी साइड से क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, इसमें इक्वल आ रहा है तो ये नहीं बन पाएगा। तो इसलिए इसमें लिखा हुआ है कि इससे ट्रायंगल हमारा नहीं बन पाएगा। तो ट्वेल्थ का ऑप्शन क्या है, सी है। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, पेपर में आने के बहुत ज़्यादा चांस हैं।
अब हम चलते हैं आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। तो P Q R is the biggest angle, P Q R is the biggest angle. तो ए कितना दे रखा है आपका क्यू, और बी कितना दे रखा है पी, और जो है सी दे रखा है आर ऑप्शन। तो सबसे पहले ये देखिए ये साइड सबसे बड़ी है तो इसके सामने का एंगल सबसे बड़ा होगा यानी कि क्यू। तो क्यू क्या है आपका ऑप्शन ए आ जाएगा इसका। तो ये हमारा जो है चैप्टर जो है बड़ी तेज़ी से ख़त्म होता चला जा रहा है। तो आप इस वीडियो को अपने कच्चे पक्के जैसे भी दोस्त हों, छोटे बड़े साथ के, सब जगह पर शेयर की कर दीजिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट जो है ये क्वेश्चंस हैं। और इतना यूट्यूब पे मेरे हिसाब से सबसे शॉर्ट टाइम में ये वीडियोस जो है बनाए जा रहे हैं, यानी कि इतने कम टाइम में इतने अच्छे क्वेश्चन, इतने अच्छे तरीके से एक्सप्लेनेशन कहीं भी नहीं है, नहीं तो आप चेक कर लेना। अब क्या है फोर्टीन जो है आपका ए बी सी है, बी एंगल कितना दे रखा है नाइन्टी डिग्री का। तो अगर हम इसमें ये देखें कि अब हमें क्या करना है, ए सी और ए बी के बारे में अपने विचार रखने हैं। तो सबसे पहले क्या है, अगर ये नाइन्टी डिग्री का है, ठीक है, और हमसे पूछ रहे हैं ये और ये दोनों जो हैं इनके बारे में, यानी कि ए बी और ए सी, सॉरी ये वाला नहीं है, ये इसकी बात हो रही है, इन दोनों साइडों के बारे में क्या बात हो सकती है कि ए सी ही बड़ा होगा। तो सीधी सी बात है डी ऑप्शन होगा, ए सी इसके अंदर क्या है ग्रेटर है। अब हम चलते हैं आपका नेक्स्ट उसके अंदर जो है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर। तो फिफ्टीन क्वेश्चन भी क्या है थोड़ा इंटरेस्टिंग सा लग रहा है। इसमें क्या है ये सिक्सटी सिक्स है और ये सिक्सटी डिग्री है। If the bisector, देखिए क्वेश्चन ज़रूर पढ़िए कि इसमें क्या है आपका एंगल ए, ये वाला एंगल जो है ये इसका बाइसेक्टर दे रखा है और ये डी पे जाके मिलता है। तो then the measure of D A C, D ये जो है आपका डी ए सी यानी कि ये वाला जो एंगल है ये बताना है आपको। तो सबसे पहले पूरा एंगल निकाल लीजिए, पूरा एंगल कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा ये वन ट्वेंटी सिक्स, तो इनका दोनों का टोटल हो रहा है। अब वन ट्वेंटी सिक्स है, बाद में आपका फिफ्टी फोर, क्योंकि इसका सम भी मिला के कितना हो जाएगा वन एट्टी, तो यानी कि हम कितना निकाल लेंगे एक सौ अस्सी में से एक सौ छब्बीस को लेस करेंगे तो फिफ्टी फोर आ जाएगा, यानी फिफ्टी फोर हो गया इसका हाफ, दो भागों में बांटेंगे तो ये कितना आ जाएगा आपका ट्वेंटी सेवन डिग्री। तो इसका मतलब हमारे पास जो फिफ्टीन है उसका सी ऑप्शन जो है आपका आएगा। अब हम चलते हैं आपका क्वेश्चन नंबर जो है आपका कौन सा है सिक्सटीन। तो सिक्सटीन क्वेश्चन में क्या है देखते हैं ये इजी है या नहीं है। सबसे पहले ये कह रहे हैं बी सी और ए बी, ये दोनों साइडें क्या हैं आपकी इक्वल है, यानी कि ये दोनों एंगल तो इक्वल हो जाएंगे। अब इसमें क्या है ये एट्टी है, इसको x मान लीजिए, इसको भी x मान लीजिए, तो क्या हो जाएगा टू एक्स प्लस में eighty is equal to one eighty, क्योंकि तीनों का सम कितना होता है आपका वन एट्टी होता है, तो टू एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा हंड्रेड। अब x कितना आ जाएगा आपका फिफ्टी, यानी कि हमारा जो सिक्सटीन है उसका ऑप्शन क्या आएगा सी, x की वैल्यू कितनी आ गई फिफ्टी। तो आप एंगल ए को बता सकते हैं आपका फिफ्टी डिग्री का है।
अब हम चलते हैं आपका क्वेश्चन नंबर जो 17 आ रहा है, if A D is altitude, ये इस तरीके से कुछ दे रखा है, of isosceles triangle A B C in which A B, यानी कि ए बी ये दोनों साइडें क्या दे रखी हैं, इक्वल दे रखी हैं। तो अब ये कह रहे हैं बी डी सी डी के इक्वल होगा क्या, या बड़ा होगा या छोटा होगा या कोई भी नहीं होगा। सीधी सी बात है कि आपका क्या है कि ये आपका कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो जाएगा, क्योंकि एक साइड ये है और एक क्या हो जाएगा आपका, ये एंगल तो इक्वल होंगे ही, और ये साइड क्या है दोनों में कॉमन है, तो ये कॉन्ग्रुएंट हो गया, इसका मतलब ये दोनों साइड भी क्या होंगे इक्वल। तो B D is equal to क्या हो जाएगा, सी डी हमारा ऑप्शन हो जाएगा। अब हमें प्रूव तो करना। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पे। Two side of a triangle length ये दे रखी है, the length of the third side of triangle can't be. तो देखिए इसमें जो ऑप्शन है ये आपको सी लग रहा होगा, लेकिन ये सी ऑप्शन इसका नहीं है, इसका ऑप्शन क्या है डी है, ये गलती से लग गया है। तो हम इसको देखेंगे इसका रीज़न क्या है। देखिए तीन साइड है, फाइव है, वन पॉइंट फाइव है और सिक्स पॉइंट नाइन है। अब हम क्या करेंगे, इसमें से कि दो छोटी साइड लेंगे, जैसे ये कितना हो गया, ये दोनों साइड छोटी हैं तो पाँच और एक छः, सिक्स पॉइंट फाइव है। तो ये क्या है, ये बड़ी होनी चाहिए सिक्स पॉइंट नौ से, लेकिन ऐसा नहीं है, इसलिए हमारा इससे ट्रायंगल जो है नहीं बन सकता और हमारी इसका आंसर क्या है, डी ऑप्शन है। अब हम चलते हैं आगे, आपका क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट जो आ रहा है नाइनटीन। नाइनटीन में क्या कह रहे हैं आपसे ये, all the medians of a triangle are equal in case of, यानी कि जितने भी मीडियन है वो ट्रायंगल के क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। किस केस में होते हैं, नाइनटीन का जो सी है इक्विलेटरल ट्रायंगल, क्या है, नाइनटीन का जो सी है इक्विलेटरल ट्रायंगल, हमारा आंसर जो है सी आने वाला है। तो हम जो है अब लास्ट क्वेश्चन की तरफ जो है चल रहे हैं, देखते हैं इसमें लास्ट है या इक्कीस क्वेश्चन है। वेरी गुड, इसमें इक्कीस क्वेश्चन है। तो in the triangle exterior angle 135 का है, तो ये आपसे पूछा गया एंगल पी कितने का है। तो सीधी सी बात है, आप इसको निकाल सकते हैं, ये वन थर्टी फाइव है तो ये कितना हो जाएगा आपका फोर्टी फाइव हो जाएगा, और ये भी फोर्टी फाइव हो जाएगा, यानी कि ये दोनों नाइन्टी के हैं, तो ऊपर का भी एंगल कितने का हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री का हो जाएगा। तो ट्वेंटी का जो ऑप्शन आ रहा है वो ए आ रहा है। तो देखिए आपको जो है बहुत अच्छे तरीके से जो है सम्स जो हैं बताए जा रहे हैं, एग्ज़ाम ओरिएंटेड हैं बिल्कुल, आप जो है इसको फटाफट से जो है इनको कर सकते हैं। और ट्वेंटी वन में क्या है, if one angle of a triangle is equal to sum of other two angles, यानी कि अगर एक एंगल का सम बाकी दो एंगल के सम के इक्वल है, ठीक है, तो सीधी सी बात है भाई, एक एंगल है, मान लिया ये एक एंगल दे रखा है और ये बी दे रखा है और ये सी दे रखा है, तो अगर ये जो है एक का सम बाकी दो के बराबर है, तो ये पूछ रहे हैं आपसे कि भाई ये वाला जो एंगल है ये किस टाइप का होता है। तो देखिए आपने साफ-साफ देख रखा है कि अगर जो है एक नाइन्टी का होगा और ये बाकी दोनों का सम फिर अपने आप ही क्या हो जाएगा, 90 हो जाएगा। तो ये वाली कंडीशन है, इसका आंसर आप बाय ऑब्जर्वेशन कह सकते हैं। 21 का क्या है, डी है, जो राइट ट्रायंगल है। तो I hope आपको वीडियो समझ आया होगा और 21 क्वेश्चन आपके जो है बिल्कुल सुपर सॉलिड हो गए होंगे। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। चैनल पे फर्स्ट टाइम है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks.